कई नमबर्स ऐसे होते हैं जो अपने आप में ही बेहद खास और शक्तिशाली बताय जाते हैं अगर किसी विक्ती के जीवन में धन की बहुत ही जादा समस्याएं होती हैं या फिर किसी भी कारे को आप सोचते हैं और सोचने से पहले ही आपका कारे बिल्कुल हो ही नहीं पाता है यानि कि बहुत जादा मेहनत के बाद भी हर एक कारे में आपके अड़चने और बाधाएं आती ही रहती हैं तो आपको बता दे कि ये संकेत करता है कि आपका बुद्ध घ्रह खराब है जब भी किसी व्यक्ति का बुद्ध घ्रह खराब होता है तो ऐसे में उसका राहू और केतु दूनों ही खराब हो जाते हैं क्योंकि ये दूनों रहसे में घ्रह होते हैं इसलिए जब भी किसी व्यक्ति के जीवन में ये दूनों खराब हो जाते हैं तो उस व् समस्याइं उसके जीवन में इतना बढ़ जाती है और लगातार ही धनहानी उसे होती रहती है तो दोस्तों आपको बता दें इन सारी समस्याओं को बड़ी आसानी से कुछ नंबर्स का इस्तिमाल करते हुए और कुछ खास क्रियाओं को अगर कर लिया जाता है तो इस समपूर् इवन में कारें में जो बाधाएं आती है जो अडचने आती है वो इसी लिए आती है क्योंकि राहू और केतु ग्रह उनका अशुप प्रभाब में होता है यानि कि ऐसे रिजल्ट प्राप्त होते हैं कि जिस भी कारें को आप करने की कोशिश करते हैं बिल्कुल उसके विप अधाएं और जितनी भी अडचने आपके कारें में आ रही हैं वो बिल्कुल ही समाप्त हो जाती हैं सबसे पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट बुक्स में उम्नमश्रिवाय हर हर महादेव वश्य ही लिख दें जिससे भगवान शिव की किरपा पर हमेशा बनी रहे तो द प्रियोक केवल आपको बुद्वार के दिन ही करना है क्योंकि बुद्वार के दिन बुद्ग्र है जादा परभाव में होता है तो जिन भी लोगों के कारें में जिन भी लोगों के जो सोची हुई चीजे हैं उनमें अडचने आती हैं उनमें बाधाएं आती हैं तो इस प् नमबर को लिखना है यह नमबर इस प्रकार है 1888 यानि के 1888 आपको यह नमबर लिख देना है बस बरगत के पत्ते पर अगर इस नमबर को लिख दिया जाता है जिस प्रकार हमने आपको बताया है जिन चीजों का इस्तेमाल करने के लिए बताया है उन्हीं चीजों का इस्तेमा कारे करते हुए उस नंबर पर अधिक से अधिक आपकी नजर पढ़नी चाहिए क्योंकि अगर ऐसा पढ़ेगा तो इससी जितने भी आपके कारे में बाधाएं आ रही हैं तो सारी एक एक करके बिल्कुल खतम होने लग जाएंगी और जितने भी आपके सूचे हुए कारे हैं वो निर्विगन बिल्कुल संपन होते हैं और इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जैसे ही ये पत्ता खराब होने लग जाता है तो इस पत्ते को दोबारा ले जाकर वहीं बर्गत विक्ष की जड़ में रख देना है और दोबारा से इस प्रयोग को करके वहीं पर लगा देना है जैसे ही इस प्रयोग को आप शुरू करेंगे आप खुद देखेंगे कि जो आपके रुके हुए बंदे हुए कारे हैं वो होने लग जाएंगे जैसे कि काफी लोगों की ये समस्याइं होती है कि उनकी दुकान बिल्कुल बांद दिया जाता है जिसकी वजह से उन के कारे में बहुत सारी बाधाएं आती हैं अडचने आती हैं तो इस प्रयोग को करके आप बड़ी असानी से लाब उठा सकते हैं बस बुद्वार के दिन ही इस प्रयोग को आपको करना है क्योंकि बुद्वार के दिन ही अगर इस प्रयोग को किया जाता है तो जो नूट्रल करके बिल्कुल समाप्त हो जाती है और बड़ा ही असान सा ये प्रयोग है तो अवश्य ही इसको करके लाब उठाएं इस खास जानकारी को अने लोगों के साथ भी अवश्य शेयर कर दें जिससे सबी लोग इस जानकारी का लाब उठाके अपने जीवन में आगे बढ़ सके औ आज के लिए केवर इतना ही अगले वीडियो में मिलते हैं ओम नमस्षिवाय हर हर महादेव